यस, फाइनली एक बार फिर से world cup में इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया है दोस्तों। बधाई हो आप सभी को, बधाई हो मुझको और बधाई every Indian and every fan of Indian cricket. <laughs> मजा आ गया भाई, कसम से बता रहा हूं दोस्तों, बीच में कई दफा ऐसा हुआ कि जान हलक में आ गई थी, एक टेंशन हो गई थी अंदर से, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर से खुशी ये सोच के हो रही थी कि हमारे अभिमन्यु सर ने जो प्रेडिक्ट किया था आखिर वो भी तो होना ही था। तो सबसे पहले तो आपको ये बता दूं दोस्तों कि अभिमन्यु सर ने जैकपॉट प्रॉफिट करवाया था और भाई लोग पहले ही आपसे बोल दिया था कि टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन करना है, तो अगर अभी भी नहीं किया है तो फटाफट डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो दोस्तों। दोस्तों इसके अलावा T20 ब्लास्ट यानी कि इंग्लैंड की T20 लीग में लगातार सात मैच पास आपको दिए हैं। तो भाई लोग अभी भी वक्त है, अभी world cup के काफी सारे मैचेस बाकी हैं, घमासान पूरा का पूरा बाकी है, जल्दी करो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो। चलिए लौटते हैं टॉपिक पर, जहां इंडिया ने एक बार फिर से पाकिस्तान को world cup में बेहतरीन धूल चटाई है। और दोस्तों मानो या ना मानो, लेकिन इस जीत का क्रेडिट जाता है टीम के सिर्फ गेंदबाजों को बस। बाकी भाई साहब बल्लेबाजों की अगर बात करी जाए तो स्पीचलेस हूं, कुछ नहीं कहूंगा, थोड़ी देर बाद आपको बताने वाला हूं विद रिकॉर्ड, सबकी टांग खींचूंगा और किसने क्या कांड किया इस चीज की भी हमें पड़ताल करनी पड़ेगी दोस्तों। माना कि हम मैच जीत चुके हैं, लेकिन काफी सारी कमियां आज टीम में जो देखने को मिली है, जो पोल पट्टी सामने खुल गई है, उन पर भी इस रिव्यू में हम थोड़ी सी चर्चा कर ही लेंगे। कुछ भी कहो, बॉलर्स ने नाक कटने से बचा ली है टीम इंडिया की, क्योंकि अगर आज इंडिया मैच हार जाती तो कसम से बता रहा हूं कि मैं कल से क्रिकेट मैच देखना बंद करने वाला था। तो स्पेशली thanks to Bumrah ji, नमस्कार। अगर आपके चरण मेरे सामने आ जाएं तो अभी मैं उनको छूना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी ढेर सारी मुझे तारीफ करनी है। करते हैं शुरुआत इस वीडियो की। तो दोस्तों कहानी कुछ इस प्रकार है कि पहले तो बारिश ने मैच में खलल डालने की भरपूर कोशिश की। ऐसा लग रहा था कि आज का सारा रोमांच बारिश खुद खा जाएगी, लेकिन भला हो इंद्रदेव का कि उस वक्त उन्होंने थोड़ी सी मेहरबानी दिखाई, कुछ देर के लिए बारिश रोकी और मैच फाइनली शुरू हो पाया। तो टॉस जीतकर बाबर आजम ने पहले तो यह डिसाइड किया कि इंडियन टीम को पहले बैटिंग के लिए बुलाना है। इसके बाद ओपनिंग के लिए आते हैं हमारे विराट कोहली, रोहित शर्मा। लेकिन विराट भाई साहब से एक छोटी सी शिकायत मुझे हो गई है, आप सबको भी शायद होगी, कि भाई साहब मेहरबानी करो आप प्लीज ओपनिंग पर मत आओ, आपकी जगह कोई भी चलेगा, लेकिन आप है ना तीसरे नंबर पे सबसे अच्छे लगते हो, सबसे हैंडसम स्मार्ट आप वहीं लगते हो। तो दोस्तों पारी की शुरुआत तो बड़ी ताबड़तोड़ हुई। रोहित शर्मा ने पहले ही ओवर में छक्का मारकर अपने इरादे साफ कर दिए थे कि पाकिस्तान की आज धुलाई होने वाली है। लेकिन एक ओवर के बाद एक बार फिर इंद्रदेव की मेहरबानी से बारिश वहां शुरू हो जाती है और दर्शकों के चेहरे उतर जाते हैं, छतरियां बाहर आ जाती हैं। लेकिन 20-25 मिनट के इंतजार के बाद मैच एक बार फिर से शुरू होता है और विराट कोहली अपना रौद्र रूप धारण करके एक चौका मारने के बाद आउट हो जाते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, उनसे हम कुछ नहीं कहने वाले, क्योंकि पाकिस्तान के अगेंस्ट हमेशा उनका बल्ला बोला है।
लेकिन एक बात जो मैंने महसूस करी कि आज इंडियन बैट्समैन पता नहीं किस मूड से आए थे, बस रन बनाते चले जाओ या फिर आउट होकर निकल जाओ। सिर्फ एक बल्लेबाज में नहीं, सभी में हमें यह चीज देखने को मिली। और सबसे ज्यादा जो मुझे इस मामले में शिकायत है वो आदरणीय ऋषभ पंत महोदय सबको कैच देने की कसम खा के आए थे, लेकिन किस्मत भी आप पर बड़ी मेहरबान थी। टीम में हाईएस्ट स्कोर आपका ही है। अरे भाई साहब, फिर तो मैं कुछ कह ही नहीं सकता हूं, क्षमा करें, क्षमा करें। तो स्कोर कार्ड कुछ ऐसा बनता है कि रोहित शर्मा जी तेरह रन जिन्होंने बनाए बारह बॉल्स पर। विराट कोहली की हम बात करें तो बड़े जल्दी में आज चले गए, कोई बात नहीं। इसके बाद ऋषभ पंत टीम में हाईएस्ट टोटल इन्होंने बनाया है, बड़ी मेहरबानी की इन्होंने, thank you so much. Axar Patel, यार इन्होंने तो बहुत अच्छा खेल खेला है, इनके बारे में मैं कुछ नहीं कहूंगा। ऐसा लग रहा था जैसे टीम मैनेजमेंट ने ही इनको बोल के भेजा है कि तू तो भाई फ्रीली मार। इसके बाद सूर्य कुमार यादव, नेचुरल गेम पता नहीं कहां छोड़ के चले आते हैं। यार आप जो हो आप वैसे रहो ना, आप राहुल द्रविड़ बनने की कोशिश क्यों कर रहे हो? खैर कोई बात नहीं, आप वर्ल्ड के T twenty number one batsman हैं तो आपकी ये गलती माफ की जाती है। आगे बढ़ते हैं, शिवम दुबे की हम बात करें, ये भी जल्दी में निकल लिए, नए खिलाड़ी हैं, छोड़ो जाने दो। हार्दिक पांड्या की हम बात करें तो कहां गया इनका गेम, कितने महीनों से देखने को ही नहीं मिल रहा है। कौन हार्दिक पांड्या कभी क्या हुआ करता था और आज क्या हो चुका है। जितना डर के आप खेल रहे थे उतना डर के तो पांच साल का बच्चा नहीं खेलता प्लास्टिक की बॉल से यार। रविंद्र जडेजा, इन्होंने तो ज्यादा टाइम लिया ही नहीं, बस आए और बस गए। चलो आगे बढ़ते हैं। अर्शदीप सिंह, चलो इनके बारे में तो खैर कोई बात हम नहीं करेंगे। बॉलर्स हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्होंने आज पूरी की है। टोटल स्कोर इंडिया ने खड़ा किया 119 रन 10 विकेट के नुकसान पर, और ये एक ओवर जो कम खेल पाए ये थोड़ा सा अखर गया। काश अगर ये एक ओवर भी खेला होता तो ये स्कोर हमारा 130 या 125 के आसपास तो देखने को मिल ही जाता ना। आगे बढ़ते हैं, गेंदबाजी की बात करें पाकिस्तान की तरफ से शाहीन अफरीदी, चार ओवर में इन्होंने 29 रन देकर एक विकेट हासिल किया। नसीम शाह, ये मुझे हमेशा खटकता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले शोएब मलिक खटकता था ना, लेकिन खिलाड़ी अच्छा है, तारीफ तो करनी पड़ेगी भाई। मोहम्मद आमिर पहले बढ़िया पिटे लेकिन कमबैक कर लिया, दो विकेट भी ले लिए। इफ्तिखार चाचा, एक ओवर इनको करने का मौका मिला, सात रन इन्होंने दिए। इसके बाद इमाद वसीम को छोड़ो, हारिस राउफ, यार पहले ओवर में आके तो बढ़िया धुलाई करवा के गया था बंदा, लेकिन इसके बाद जब लौट के आया तो बस कहर ढा दिया। लेकिन कोई बात नहीं, काबिल तारीफ, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं। ओवरऑल अगर इंडिया की पारी के बारे में बात करी जाए तो स्टार्टिंग के 10 ओवर तक तो बहुत अच्छा गेम खेला। ऋषभ पंत ने भी खेल तो अच्छा दिखाया, लेकिन जो उनके 3-4 कैचेस ड्रॉप हुए थे, खुदा न खास्ता अगर वो पकड़ा जाते तो शायद यहां तक भी स्कोर टीम इंडिया का नहीं पहुंचने वाला था। इनके जाने के बाद जैसे टीम इंडिया बिल्कुल किसी काम की ही नहीं बची, जल्दी जल्दी विकेट्स गिर गए और 119 रनों पर ऑल आउट हो गई। इसके बाद दोस्तों पाकिस्तान आती है बल्लेबाजी करने के लिए, तो डालते हैं नजर उनके स्कोर कार्ड पर। तो मोहम्मद रिजवान ने आज अपनी पूरी पूरी जिम्मेदारी निभाई, भले ही 44 बॉल में 31 रन बनाए, लेकिन एक छोर पर वो डटे रहे, टिके रहे और इंडिया के ऊपर प्रेशर बनाते रहे। इसके बाद बाबर आजम तो शुरू में ही निकल लिए, रोहित शर्मा बनने की कोशिश कर रहे थे शायद, और उन्हीं के स्टाइल में निकल लिए।
उस्मान खान की हम बात करें, ये भी बढ़िया खेल रहा था। मन तो कर रहा था कि एम्पायर की जगह जाकर मैं खड़ा हो जाऊं और इनको आउट दे दूं, अब लेकिन अच्छा खेल रहे थे तो यार तारीफ तो बनती है ना यार। फखर जमान आए थे, ताबड़तोड़ दो तीन शॉट लगाए थे, इसके बाद निकल लिए। फिर आते हैं इमाद वसीम, बड़ी देर तक टिके रहे, पंद्रह रन इन्होंने बनाए तेईस बॉल्स खेलकर। शादाब खान पता ही नहीं चला, बड़े प्रेशर वाली सिचुएशन में आए थे, कुछ बॉल्स खेलकर ये भी निकल गए। इफ्तिखार चाचा से थोड़ा सा डर लग रहा था क्योंकि ये वहां से पासा पलट सकते थे, लेकिन again thanks to Jasprit Bumrah ji, Iftikhar चाचा को एक बार फिर टाटा बाय बाय बोल दिया। तो दोस्तों पूरी पारी अगर शॉर्ट में सुनाना चाहूं तो पाकिस्तान ने शुरुआत तो बढ़िया करी, छोटी छोटी पार्टनरशिप करते करते वो कहां तक आ गए जहां से लगने लगा कि अब इंडिया ये मैच नहीं जीत पाएगा, क्योंकि एक छोर पर ये मोहम्मद रिजवान भाई साहब अच्छे खासे टिके हुए थे और भगवान कसम अगर ये आउट ना होते, अगर जसप्रीत बुमराह ने अचानक से आकर इनको बोल्ड ना किया होता तो शायद मैच का रिजल्ट कुछ और ही हो गया होता। खैर जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। तो आखिरी तक ये दो बंदे संघर्ष करते रहे, नॉट आउट बने रहे, लेकिन अफसोस इनके पास गेंदें नहीं बची थी और पाकिस्तान हार गई। 113 रन बना पाई सात विकेट के नुकसान पर और छह रन से इंडिया ने यह मैच जीत लिया। दोस्तों एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत बधाई। और ये जीत का सेहरा जिन्होंने इंडिया को पहनाया है, अब एक बार उन पे नजर डाल लेते हैं, यानी कि टीम इंडिया के बेहतरीन गेंदबाज। तो सबसे पहले अर्शदीप सिंह, जिन्होंने बीसवां ओवर किया, कमाल का ओवर किया दोस्तों, मजा आ गया। इसके पहले एक ओवर की और हम बात करेंगे जो किया था मोहम्मद सिराज ने, जहां इन्होंने उस ओवर में सिर्फ दो रन दिए थे और मेरे ख्याल से वो शायद सत्रहवां या अठारहवां ओवर था, क्योंकि उन्नीसवां ओवर किया था जसप्रीत बुमराह ने। और बुमराह का रिकॉर्ड देखिए क्या कमाल का है, चार ओवर इन्होंने किए, चौदह रन इन्होंने दिए और तीन विकेट अपनी टीम के लिए झटके। पूरी जीत का क्रेडिट जो जाता है वो इन्हीं को जाता है, क्योंकि अगर सही वक्त पर ये ना आते और रिजवान का विकेट अगर ना गिरता तो सच में मैच की बाजी पलट चुकी होती। इसके बाद रविंद्र जडेजा काफी कम रन दिए, अक्षर पटेल इन्होंने भी काफी कम रन दिए और एक विकेट भी ले लिया। हार्दिक पांड्या रन छह के इकोनॉमी से दिए हैं, नो इश्यू, लेकिन दो विकेट भी इन्होंने टीम के लिए लिए, that's very good. Mohammed Siraj को कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन इन्होंने जो अठारहवां ओवर किया था बहुत कमाल का था। और आखिरकार इन सब की मेहनत की बदौलत टीम इंडिया ये मैच जीत चुकी है दोस्तों। इसी के साथ अब अगर नजर डाली जाए पॉइंट्स टेबल पर तो ग्रुप ए में टॉप पर आ चुकी है टीम इंडिया। इसके बाद सेकंड नंबर पर है यूएसए, जिनसे हमारा अगला मैच होने वाला है। उस मैच की प्रेडिक्शन का वीडियो भी कुछ ही देर में हम यहां अपलोड करने वाले हैं। और एक और दुखद समाचार यह है कि पाकिस्तान अब वर्ल्ड कप की रेस से लगभग बाहर हो चुका है। इसी के साथ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वर्ल्ड कप की ढेर सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, हर मैच का रिव्यू, हर मैच का प्रेडिक्शन आपको हम यहां लेकर आएंगे। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, क्योंकि अभिमन्यु भाई का जो प्रेडिक्शन है वो हमेशा सही निकला है और आगे भी निकलता रहेगा। आपके लिए ये मेरी टिप है। Thank you so much. आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.